यह गुलाबी नगरी जेपुर है जो अपनी सिक्षा, संस्क्रती और चिकित्सा सुविधा के लिए विश्व विख्यात है। जेपुर के टौक रोड़ पर दुरुगापुरा पुलिया के पास इस्तित हाप हॉस्पिटल है जो बच्चों की संपुर्ण चिकित्सा का वर्ल्ड क्लास लेवल सूपर इस्पेशियलिटी हॉस्पिटल है। जेपुर हाप हॉस्पिटल के एक्सपर्ट डॉक्टर्स की टीम के द्वारा बच्चों की गंभीर बिमारियों का भी इलाज बड़ी सहजता सी किया जा रहा है। जनम से लेकर 19 वर्स तक के बच्चों में किसी भी तरह की बिमारी का सत प्रतिशत इलाज हाप हॉस्पिटल में निउन्तम खर्चे पर किया जा रहा है। जो जैपुर को वर्ल्ड क्लास सीटी बनाने में अपना एक अधभुत योगदान दे रहा है। हाप हॉस्पिटल में 24 घंटे इमरजेंसी सेवाएं हैं जो बच्चों के अक्सिडेंट, चट से गिरने, जानवरों या साब के काटने, अत्वा जल जाने जैसी आकस्मिं घटनाउं से फेलने वाले संक्रमन को रोकने की परफेक्ट सुविधा है। संपुर्ण राजस्थान से गंभीर बिमारियों वाले बच्चों को घर से लाने की वहन सुविधा भी हॉस्पिटल की तरफ से उप्रावद करवाई गई है। हॉप हॉस्पिटल में विश्व इस तरहे चिकित्सा सुविधां से युक्त आईसोलेशन रूम है जो नेगेटिव और पॉजिटिव प्रेसर को बैलेंस करता है और कोविड नाइन्टीन की रोकथाम के लिए सबसे कारगर उपाई है। चिकित्सा क्षेत्र में सेवा और समर्पन के साथ प्रतिबद हॉप हॉस्पिटल में डाइगनोस्टिक फैसलिटीज के रूप में पैथालोजी, रेडियोलोजी, कार्डियोलोजी, नियूरोलोजी और अन्य सभी डाइगनोस्टिक सुविधाई भी उपलब्द है। विस्व भर के बच्चों में अलग-अलग तरह की बिमारियों के समुचित इलाज के अनुभवी चिकित्साकों की टीम के सीनियर कलसल्टेंट या 24 गंटे मौजूद रहते हैं। हाफ हॉस्पिटल में सभी तरह की रिनल रिप्लैस्मेंट थेरेपी की सुविधा भी उपलब्द है। हाफ सूपर स्पेसिलिटी हॉस्पिटल में पेडियाट्रिक सर्जरि, गेस्ट्रो एंट्रोलोजी, निरोलोजी, पलमनोलोजी, ऑर्थोपेडिक्स, कार्डियोलोजी, एंडोक्रिनलोजी, यूरोलोजी, डेंटिष्ट्री, हैमेटो अंकोलोजी और E.N.T. समेत हर तरह की बिमारी के इलाज की वर्ल्ड क्लास सुविधा है डॉक्टर सुनील दत सर्मा डॉक्टर मेजर योगेश विजे डॉक्टर परशांत मिठारवाल डॉक्टर अंकित मंगला के साथ अनुभवी और समर्पित डॉक्टर्स की टीम बच्चों के इलाज के लिए प्रतिबद्ध है अधिक जानकारी के लिए आप हॉप हॉस्पिटल के फेस्बुक पेज या वेबसाइट पर भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं अपन जब भी कहीं पे जाते हैं तो बच्चों के लिए अलग खिलोने, अलग दुकान और उनकी हर चीज़ों के अलग तरह किसे देखते हैं तो क्यों नहीं उनके हेल्थ के बारे में हम जाग रूक रहे हैं और इसी को मदरेज़र रखते हुए हम सबने मिलके एक पेडिट्रिक सुपर स्पेसिलिटी की एक नीम रखी है एक्चुल में जब हम बैटे तो यह देखा कि अडल्ट का जब भी इलाज चलता है तो हम देखते हैं कि उनका काडियोलोजिस्ट अलग है, उनका नेफरोलोजिस्ट अलग है, उनका नियूरोलोजिस्ट अलग है उनकी intensive care लग है, एक महीने से बच्चे के कम में कहीं भी हम intensive care अच्छे तरीके से नहीं मिलती है तो जब हमें लगा कि हम लोग चुकि राजस्तान से बिलॉंग करते हैं तो क्यों नहीं अपने मिट्टी को कुछ नया दिया जाए और इसलिए हमने इस hospital की निव रखी, एक ही छत के निचे सभी pediatric superiority जिसमें की pediatric neurologist, pediatric nephrologist, pediatric cardiologist, बच्चों की घहन चिके साहकाई एक महीने से कम जो बच्चे होते हैं उनके रकरकाव और उनके इलाज के लिए बहतरीन विस्विस्तरिय सुईदा, उसके अलावा भी हमारे पास pediatric orthopedic, pediatric ENT और सभी तरह के बच्चों की बिमारियों का इलाज है तो जब भी जटिल और जो क्रोनी के हम कहें कि लंबे समय से जो बिमारिया चलती जा रही है, उनके समादान के लिए अब आपको कहीं भी जाने की जरुत नहीं है हमें ना विदेश में जाने की जरुत है, ना कहीं मुंबई या दिली जाने की जरुत है जब आपके शहर जैपूर में ही इस वेस्तरिये ख्याती नाम चिकिश्चकों के द्वारा आपके लिए सुलब और यूं कहें कि अफोर्डेबल जिसे हम कहते हैं कि कम खर्चिला इलाज आपके सहर में ही उपलब्द है तो हाट आफ जैपूर जो कि दुरगापूरा पे में टॉंग रोड पे वहां पे हमने हॉप हॉस्पिटल की इस्थापना की जिसमें सभी प्रकार की सुविधा हैं हम यहां प्रोवाइड करा रहे हैं जिसमें मेंली जो बच्चों की जो परेशानी हो उसमें अक्यूट केर द बहुत ज्यादा सेंशियल है एन इस्यू है तीस बैट का जिसमें सारी प्रकार के वेंटिलेटर सुविधाय हैं हमने पिछले तीन महिने में यह बहुत सारे बच्चे जो की बहुत ही कम वजन के थे बचा के घर भेशने में सफल हुए इसके अलावा हम छोटे बच्चों से लेके उननीश-बीस साल तकी बच्चों का सारा डायलेसिस और किडनी से रिलेटर्ड बहुत बढ़ा सेंटर है जिसमें सभी प्रकार की सुईधाय उप्राप्त हैं CRT मशीन है, डालेसिस मशीन है, हम जिन बच्चों के कैनुलेशन और सेंटर लाइन डिफिकल्ट होती है, जिसको हर कोई नहीं डाल पाता है, मोटा बच्चा है, फैटी है, सुई डालने की जगह नहीं मिल रही है, हम सारी चीजें अल्टरा साउंड गाइडेट तकनीक से करते जिसे एक ही प्रिक में लाइन लगने की संभावना बढ़ जाती है